सीजन में इस साल एक बार फिर से पौधारोपण का रिकॉर्ड बनाने जा रहा है। योगी सरकार ने इस दौरान पूरे प्रदेश में 35 करोड़ पौधे रोपने का फैसला किया है, जो एक ही दिन 22 जुलाई को रोपे जाएंगे। इसमें आम लोगों को की भी भागीदारी होगी। पिछले छह सालों के दौरान पूरे उत्तर प्रदेश में 131 करोड़ पौधे रोपे जा चुके हैं। 22 जुलाई को उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव मनाया जाएगा, जिसका स्लोगन पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ ये रखा गया है। यूपी के कारागार और होमगार्ड मंत्री धर्मवीर प्रजापति ने बंसल न्यूज से इसे लेकर खास बातचीत की।
पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ इस संदेश के साथ उत्तर प्रदेश में एक बार फिर वृक्षारोपण का एक नया रिकॉर्ड बनाने की तैयारी है और इस साल 35 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य तय किया गया है, जिसके लिए सभी विभागों को जिम्मेदारियां दी गई हैं। बात करेंगे उत्तर प्रदेश के कारागार एवं होमगार्ड मंत्री धर्मवीर प्रजापति जी से और समझेंगे कि आखिर उनको किस तरह का दायित्व दिया गया है।
वृक्ष हमारे लिए जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण एक अंग है और पर्यावरण की दृष्टि से भी देखें तो एक बहुत महत्वपूर्ण है। इस बार भी हमारी योजना है कि हम उस पाँच लाख को हम लोग क्रॉस करें। कल से हमने वो शुरू कर दिया है और संपूर्ण उत्तर प्रदेश में हमारा होमगार्ड विभाग वृक्षारोपण का एक बृहद अभियान चलाएगा और इसको माननीय मुख्यमंत्री जी की अपेक्षा के अनुसार हम लोग करेंगे।
सर, उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिले हैं, यानी कि लगभग पचहत्तर के करीब जिला कारागार हैं, तमाम केंद्रीय कारागार हैं, आदर्श कारागार हैं, बड़ी भूमि होती है कारागारों के पास, तो वहाँ पर वृक्षारोपण के लिए किस तरह के निर्देश आपने दिए हैं?
जगह जहाँ होगी तालाबों पे हमारा होमगार्ड विभाग वृक्षारोपण का अभियान चलाएगा।
सर, एक अंतिम सवाल लेंगे। हाल ही में मंत्रिपरिषद की बैठक में मुख्यमंत्री ने वृक्षारोपण को लेकर सभी मंत्रियों से चर्चा की थी, साथ ही साथ पौधों के संरक्षण पर खासा जोर दिया गया था, क्योंकि सिर्फ वृक्षारोपण ही महत्वपूर्ण नहीं है बल्कि उनको बचाया जाना भी महत्वपूर्ण है, तो उसके लिए क्या तैयारी रहेगी?
निश्चित रूप से। और आ, मैंने अभी कहा है कि होमगार्ड का जवान हमारा हर गांव में रहता है। होमगार्ड का जवान हमारा लाएगा, लगाएगा, जो भी पौधा लगाएगा उसकी जिम्मेदारी भी उसी की संरक्षण की रहेगी।
तो ये थे उत्तर प्रदेश के कारागार एवं होमगार्ड मंत्री धर्मवीर प्रजापति, जिन्होंने बंसल न्यूज़ से बात करते हुए बताया कि जो है वृक्षारोपण के साथ साथ जो है वृक्षों को संरक्षित करने का भी काम किया जाएगा, क्योंकि कारागार विभाग और साथ ही साथ होमगार्ड विभाग जो है पूरे प्रदेश में जो है वृहद स्तर पर वृक्षारोपण करेगा। और जिस तरह से पिछले छः सालों में एक सौ इकतीस करोड़ से ज़्यादा पौधारोपण किया गया, इस साल उत्तर प्रदेश सरकार ने पैंतीस करोड़ से ज़्यादा पौधे लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। कैमरा पर्सन सत्येंद्र कुमार के साथ आलोक राय, बंसल न्यूज़, लखनऊ।